हेलो welcome friends guys यदि आप territorial army का जो ऑफिसर का एग्जाम है वो अगर पास करना चाहते हैं तो गाइस ये वीडियो आपके लिए क्या बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गाइस इस वीडियो में मैं आपको कुछ रामबाण तरीके बताना चाहूँगा कि जिसके माध्यम से आप एग्जाम को बहुत आसानी से पास कर पाएंगे। और गाइस यदि आप सारी चीज़ों को हंड्रेड परसेंट फॉलो करते हैं तो गाइस काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि आपका सिलेक्शन क्या है हो जाए। तो गाइस इस वीडियो को आप पूरा देखते रहिए। इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने वाला हूँ। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि जब आप इस एग्ज़ाम का फॉर्म भर रहे हैं, आपने इसका फॉर्म भर दिया है, तो फिर उस जगह इंपॉर्टेंट बात यह आती है कि आपको कम से कम ये पता हो कि भाई एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है, एग्ज़ाम में क्या पूछा जाता है और किस तरीके से आगे का प्रोसीजर होगा। तो सबसे पहले आप ये समझ लो कि भाई आपका रिटन एग्ज़ाम होना है। अब जो आपका रिटन एग्जाम होना है तो उसमें आपके जैसा आपको पता होगा कि सब्जेक्ट्स आते हैं, जैसे आपको मैथ्स हो गया, आपका रीजनिंग हो गया, इंग्लिश हो गया, आपका जनरल अवेयरनेस हो गया, तो इस टाइप के आपके सब्जेक्ट्स आते हैं। अब इन सब्जेक्ट्स के बारे में तो आप समझ गए, ये तो बिल्कुल नॉर्मल सी बात है। बट देखिए इंपॉर्टेंट बात क्या है वो आप समझिए। गाइस जब आप ये रिटन एग्जाम देंगे तो रिटन के बाद आपका होगा पीआईबी, फिर पीआईबी के बाद आपका होगा फाइव डेज एसएसबी। गाइस आपको ये पता होना चाहिए कि पीआईबी को आप बोलते हो इंटरव्यू, मतलब आपका इंटरव्यू लिया जाएगा और आपसे जो क्वेश्चंस वगैरह होंगे वो पूछे जाएंगे। और फिर उसके बाद आपका एसएसबी होगा जो आपका फाइव डेज का होगा, और उन फाइव डेज में डिसाइड किया जाएगा कि भाई आप ऑफिसर बनने के लायक हो या फिर नहीं हो। तो इसके लिए एक आपको कंप्लीट तैयारी के साथ, रणनीति के साथ उतरना होगा। यदि गाइस आप विदाउट रणनीति तैयारी करेंगे तो फिर देखिए क्या होगा, आप फॉर्म भर देंगे, आप एग्जाम दे देंगे, बट सिलेक्शन नहीं होगा। यदि सिलेक्शन चाहिए तो सारी चीज़ों को पहले हमको पता हो कि भाई क्या आगे होने वाला है और उसके अनुरूप हमको आगे डट के खड़े होकर तैयार होना है। और यदि हम डट के तैयार होकर खड़े होंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि हम चीज़ों को क्या बहुत ही आसानी से हैंडल कर ले जाएंगे। तो अगर आपने सारी सिचुएशन को अच्छे से हैंडल कर लिया तो फिर आपका सिलेक्शन क्या है बिल्कुल पक्का है। अब यहाँ पर बात ये आती है कि भाई ये तो प्रोसेस हो गई, भाई ये चीज़ें होने वाली हैं। तो देखिए यहाँ पर रिटन में सबसे इम्पोर्टेंट बात जो आपको समझनी है वो ये है कि रिटन ही आपकी एक पहली स्टेज होगी जो आप क्लियर करेंगे। उसको क्लियर करने के बाद ही आप पीआईबी में पहुंचेंगे, एसएसबी में पहुंचेंगे। और अगर आपका रिटन क्लियर नहीं हुआ तो आपका जो दरवाज़ा है पहले ही बंद हो जाएगा। तो रिटन को क्लियर करने से पहले आप ये समझिए कि रिटन तभी क्लियर होगा जब आपका जो भी सब्जेक्ट्स हैं उनमें हर एक सब्जेक्ट में फोर्टी परसेंट मार्क्स आएंगे।
मतलब हर एक सब्जेक्ट में 40% लाना क्या है, कंपलसरी है। यदि आपका हर एक सब्जेक्ट में 40% नहीं आया तो आप रिटर्न के क्या है, बाहर हो जाओगे, मतलब रिटर्न एग्जाम आपका क्या है, पास नहीं हो पाएगा। ये देखिए कंडीशन लगाई गई है। अब इस कंडीशन को आप थोड़ा और अच्छे समझिए। 40% हर एक सब्जेक्ट में होना चाहिए और उसके साथ साथ में जो ओवरऑल आना चाहिए वो 50% आना चाहिए। जैसे आपको पता होगा कि आपके 4 सब्जेक्ट हैं और हर सब्जेक्ट में क्या है, 50-50 मार्क्स हैं। अब 50-50 मार्क्स में से आपको क्या है, 40% लाना है, मतलब 20 मार्क्स लाना आपके लिए क्या है, कंपलसरी है हर एक सब्जेक्ट में। और उसके बाद कम से कम 50% मार्क्स ओवरऑल होने चाहिए। तो जैसा आपको पता है कि 4 सब्जेक्ट के जो टोटल मार्क्स हो गए 50 के अकॉर्डिंग वो 200 हो गए, तो 200 में से आपके 100 मार्क्स होना चाहिए। अगर आपके 100 मार्क्स नहीं होंगे तो फिर आपका जो एग्ज़ाम है वो पहले ही आप एग्ज़ाम से क्या है, बाहर हो जाएंगे। तो आपको ये समझना होगा कि हर एक सब्जेक्ट में 40% मार्क्स मतलब 20 मार्क्स लाना क्या है, कंपलसरी है, और ओवरऑल 50% होना चाहिए, मतलब 200 में से 100 मार्क्स होना कंपलसरी है। तो ये तो आप समझिए कि भाई ये चीज़ होगा तभी आप एग्ज़ाम के अगले स्टेज तक पहुंचेंगे। अब ये तो बात आप समझ गए। अब यहाँ पर बात ये आती है कि भैया तैयारी कैसे करना है, क्योंकि तैयारी कहीं ना कहीं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो देखिए आपको पता होगा कि जब भी territorial army का फॉर्म आता है तो फॉर्म आने के बाद जो समय मिलता है मुश्किल से 1.5 से 2 महीने मिलने वाले हैं। ये आप समझ लो, जब भी उसकी लास्ट डेट होगी उसके बाद मुश्किल से 1.5 से 2 महीने मिलने वाले हैं, और उन्हीं 1.5 से 2 महीने में आपको तैयारी करके या तो सिलेक्शन लेना है या फिर आउट होना है। तो यदि आपको सिलेक्शन लेना है तो उसी बीच आपको अपनी तैयारी करनी होगी। और गाइस इसकी तैयारी के लिए आप क्या करेंगे, तो देखिए आपको पता है कि भाई टाइम कम होगा। अगर टाइम कम होगा तो फिर उस जगह हमको क्या है, मॉडल पेपर का सहारा लेना है। हम क्या करेंगे, प्रीवियस ईयर का मॉडल पेपर लेके आएंगे। अरिहंत का ले सकते हैं, किरण का ले सकते हैं, या और कोई पब्लिकेशन का ले सकते हैं। अब आप क्या करें, कम से कम डेली एक सेट लगाना शुरू कीजिए और कम से कम 10 सेट्स को लगाइए बहुत अच्छे से। और लगाने के बाद ये देखिए कि भाई आपके वीक पॉइंट्स क्या-क्या निकल कर आ रहे हैं, आपके स्ट्रॉन्ग पॉइंट कौन-कौन से हैं, वीक पॉइंट जो निकल के आ रहे हैं उनको इम्प्रूव करना है कैसे भी करके। अगर हम उनको इम्प्रूव करेंगे तो फिर देखिए क्या होगा, जो रिजल्ट्स होंगे वो ऑटोमेटिक क्या बनने लगेंगे, पॉजिटिव बनने लगेंगे। और जब आप पॉजिटिव चीज़ें करोगे तो फिर ऑब्वियस सी बात है कि वहाँ से सिलेक्शन के चांसेस क्या है, ऑटोमेटिक इंक्रीज करेंगे। तो आपको क्या करना है, आपको प्रीवियस ईयर मॉडल पेपर जरूर ले लेना है। और गाइस कई बार स्टूडेंट देखिए क्या करते हैं, territorial army की भाई गाइड ले आई। अब गाइड में क्या भाई, चारों सब्जेक्ट हैं और बहुत डिटेल में। अब आप बताओ कि भाई आप खुद सोच के बताओ कि डेढ़ से दो महीने में इतनी मोटी बुक पढ़ पाना क्या पॉसिबल है? अब आप में से कुछ लोग कह सकते हैं कि भाई पॉसिबल है। देखिए बुक पढ़ना पॉसिबल है, लेकिन वो सारा का सारा दिमाग में स्टोर कर पाना क्या वो पॉसिबल है? गाइस आप खुद सोच के देखिए कि काफ़ी आपने एग्ज़ाम दिए होंगे, चाहे एसएससी का दिया हो, चाहे आपने बैंक का दिया हो, चाहे आपने रेलवे का दिया हो, तो उनमें जब इतनी इतनी मोटी बुक्स होती हैं, क्या उनको आप माइंड में पूरी तरीके स्टोर करें, क्या आपका सिलेक्शन हो पाता है? तो आप ही खुद आंसर दे दो कि भाई ज़रूरी नहीं है। माइंड में स्टोर करना अलग चीज़ है और सिर्फ पढ़ना इसे वो अलग चीज़ है। तो मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि ऐसे मेहनत करना कि भाई चीज़ें दिमाग के अंदर बस जाएं और जो इस एग्ज़ाम का पैटर्न है और उसके अनुरूप पढ़ना है। आपको ये देखना है कि भैया सिलेबस क्या आने वाला है, सिलेबस क्या है, मैथ्स में क्या आने वाला है, इंग्लिश में क्या आने वाला है, रीजनिंग में क्या आने वाला है। ये जो आपके सब्जेक्ट्स हैं इसमें आपको देखना है कि भाई हाँ क्या क्या सिलेबस आने वाला है और उस सिलेबस के अनुरूप आपको क्या तैयारी करना है। और देखिए कई बार क्या करते हैं स्टूडेंट, भाई सिलेबस सिलेबस कुछ नहीं देखना, तैयारी करने में लगे हैं लगे हैं करते जा रहे हैं। देखिए सिलेबस के अनुरूप पढ़ेंगे तो फिर आपके सिलेक्शन के चांसेस क्या बनेंगे, और सिलेबस के विदाउट पढ़ेंगे तो फिर आप क्या है ऐसी तैयारी कर रहे हो जिसमें आपको यही नहीं पता कि भाई क्वेश्चन क्या आने वाला है। हमको पढ़ना है बट अपने एग्जाम के अकॉर्डिंग, जो एग्जाम की डिमांड है, जो एग्जाम में पूछा जाने वाला है, हमें उसके अकॉर्डिंग पढ़ना है। देखिए गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते समय सबसे बड़ी गलती यही होती है कि हम पढ़ते तो बहुत कुछ हैं लेकिन वो एग्जाम में नहीं पूछा जाता है, और जब वो एग्जाम में नहीं आता है तो भाई मेहनत ज़्यादा और रिजल्ट क्या है कम। और इसी के चलते कई लोग क्या है बहुत साल तैयारी करते हैं और कहीं ना कहीं पीछे क्या रह जाते हैं। आप देखिए कुछ सिलेक्टेड जॉब्स को पकड़िए, उनकी तैयारी करिए और उसी के अनुरूप पढ़िए। यदि आपका टारगेट है कि भाई हमको लेना है सिलेक्शन, अगर आप सोच रहे हैं भाई territorial army में ही जाना है, सिलेक्शन लेना है, तो भाई बुक पकड़ो, पढ़ना शुरू करो, इधर उधर की बातें सोचना बंद कर दो। और आप अगर सिलेक्शन लेने सोच रहे हो तो गाइस यदि आप मेहनत करने के तैयार हो तो आपको सिलेक्शन लेने से कोई नहीं रोक सकता। और कुछ अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है तो नीचे आप comment बॉक्स में बताइए, तो उसके लिए हम आपको बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्स कर देंगे। और गाइस territorial army से संबंधित अगर आपको किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप नीचे comment बॉक्स में यही बताइए। और ऐसे वीडियोस पाने के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और वीडियो एंड होने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि आपके लिए मैंने एक पेज बना रखी है territorial army, तो उसमें आप जाकर क्या territorial army से संबंधित जो भी आपके डाउट्स हैं वो आप क्लियर कर सकते हैं। और गाइस सभी वीडियोस आप फ्री में देख सकते हैं। तो चलिए गाइस मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए शुक्रिया।